हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Vdo Vpdo सहित स्नातक स्तरीय जो आठ सौ चौरानवे पदों का एग्जाम पेपर हुआ है दोस्तों आपका शिफ्ट वन का तीन बजे से पाँच बजे तक उसके सॉल्यूशन के बारे में। और आज का पेपर का लेवल दोस्तों मॉडरेट लेवल का था, ना ही आप इसे ज़्यादा हार्ड कहेंगे ना ही ज़्यादा ईजी कहेंगे, लेकिन मॉडरेट था। कुल मिला के एक अच्छा पेपर था दोस्तों, एक अच्छा पेपर आप कह सकते हैं। और अप्रॉक्सीमेटली इस पेपर के हिसाब से आपको सेवेंटी प्लस अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो आप एक अच्छे स्कोर में रहेंगे और एक सेफ स्कोर में रहेंगे। बाकी पेपर हम सॉल्यूशन बात करते हैं, जिनका कल पेपर है बिल्कुल टेंशन मत लीजिए दोस्तों, पेपर का लेवल देख लीजिए आप, अगर आप लोगों ने तैयारी करी हुई है तो पेपर में आप आसानी से अच्छे प्रश्न करके आएंगे। कुछ प्रश्न दोस्तों हार्ड लेवल के हैं, पंद्रह से बीस क्वेश्चन या बीस से पच्चीस क्वेश्चन ऐसे भी हैं जो अच्छे लेवल के हैं, तो वो तो हर एग्जाम में रहते ही रहते हैं, लेकिन जो बेसिकली आपको पेपर चाहिए होता है उसी हिसाब से पेपर यूके ट्रिपल एस के द्वारा आज का सेट किया गया है। चलिए शुरू करते हैं इसके सॉल्यूशन को दोस्तों। और अगर आपको इसके सॉल्यूशन में किसी भी आंसर में कोई भी गलती नजर आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट छोड़ दीजिएगा, मैं उसे संशोधित कर दूंगा। ये आपकी एक आप कह सकते हैं Answer Key भी ऑफिशियल Answer Key तो नहीं है, लेकिन मेरे द्वारा बनाई गई Answer Key है। चार से पांच प्रश्न इसमें थोड़ा सा विवादित है, बाकी सभी आंसर्स मैं आपको सही सही बताने वाला हूं। पहला प्रश्न था कि परिमति का आशय क्या होता है, तो परिमति का आशय होता है दोस्तों क्या, मर्यादा। परिमति मतलब होता है मर्यादा। सिफारिश किस भाषा का शब्द है, तो सिफारिश दोस्तों फारसी भाषा का शब्द है, फारसी भाषा का। और आपका कितना स्कोर रह रहा है इसके हिसाब से ये भी आप लोग जरूर बताइएगा दोस्तों। और अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें। गोधूली किसे कहते हैं? शाम का वह समय जब पशु चरकर लौटते हैं उसे गोधूली कहते हैं। गोधूली का मतलब ही दोस्तों शाम होता है, ठीक है। तो शाम का वह समय जब पशु चरकर लौटते हैं उसे गोधूली कहते हैं। निम्नांकित में से किस शब्द में दो दो उपसर्ग प्रयुक्त हुए हैं? तो दो दो उपसर्ग दोस्तों इसमें से प्रयुक्त हुए हैं आपके समालोचना में, सम और आ, ये दो उपसर्ग इसमें प्रयोग हुए हैं, ठीक है। यह विचार मेरे मन में अचानक आया, इस वाक्य में क्रिया विशेषण शब्द क्या है? तो देखिए दोस्तों क्रिया क्या है, आया है ना, तो क्रिया की विशेषता जो बताता है वह क्रिया विशेषण होता है। तो अचानक यहाँ पे क्या होगा, क्रिया विशेषण होगा। टिप्पण मुख्यतः कितने प्रकार का होता है? विवादित प्रश्न एक, बहुत ज्यादा विवाद है, किसी किसी किताब में दो दिया गया है, कहीं पे तीन दिया गया है, कहीं पे पांच भी मिलेगा आपको, कहीं पे आठ भी मिलेगा, लेकिन मुख्यतः दोस्तों टिप्पण के आपके तीन प्रकार होते हैं। और यही क्वेश्चन मैंने आपको डिट्टो दोस्तों जो टिप्पण वाली जब मैं आपको पत्र लेखन करा रहा था वहां पे भी बताया था मैंने आपको, अगर एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है तो आपको तीन ही करके आना है, ठीक है। तो यही प्रश्न पूछ भी लिया गया। देखिए अगले प्रश्न की बात करते हैं कि अर्क का पर्यायवाची शब्द है, तो सूर्य का पर्यायवाची शब्द है अर्क, सभी को पता होगा, बेसिक सा क्वेश्चन है। खूंटे के बल बछड़ा कूदे, मुहावरे का अर्थ क्या होता है? अपने बल को बढ़ाकर भय दिखाना, खूंटे के बल बछड़ा कूदे का अर्थ होता है, ठीक है। यह आदमी विश्वासी है, वाक्य में यह शब्द क्या है? तो यह वह विशेषण के ऑप्शन है, तो सार्वनामिक विशेषण होगा कि यह आदमी विश्वासी है। अगला प्रश्न है महोदार्य में कौन सी संधि है? देखिए दो मात्राएं आ रही है, बोला था मैंने आपको, सीधे वृद्धि संधि मार दीजिए, महाधन औदार्य, ठीक है। अगला प्रश्न है निम्न से कौन सा शब्द भाववाचक प्रत्यय का उदाहरण है? देखिए दोस्तों भाववाचक प्रत्यय, I think इसका आंसर रसीला होना चाहिए, ठीक है। रसीला इसका आंसर होना चाहिए क्योंकि मीठा तो भाव है नहीं, मिठास भाव होता है, ठीक है। कहार भी भाव नहीं है, गर्मी भी भाव नहीं है, ठीक है। तो रसीला इसका आंसर होना चाहिए, मिठास रसीला ये, ठीक है। तो I think रसीला होना चाहिए, आप लोग एक बार कंफर्म भी कर लीजिएगा। निम्न से कौन सा शब्द शुद्ध है? देखिए दोस्तों जब मैंने आपको कराया था शब्द शुद्धि वाली वीडियो, उसमें भी बताया था श्रृंगार शब्द है, शुद्ध है, कौन सा श्रृंगार? ऑप्शन नंबर सी वाला श्रृंगार, ठीक है। अगला प्रश्न है कि हिंदी वर्णमाला के व्यंजन वर्णों में अल्पप्राण सबको पता होगा, पहला, तीसरा और पांचवा अल्पप्राण कहलाते हैं, प्रथम, तृतीय और पंचम अक्षर। अगला प्रश्न है, देखिए वाक्य उपवाक्य में कितनी बार आपको बताया दोस्तों ये डेफिनेशन कि यह वाक्य जिसमें एक मुख्य या स्वतंत्र उपवाक्य और एक या एक से अधिक गौड़ या आश्रित उपवाक्य होते हैं, क्या कहलाता है दोस्तों? यह आपका मिश्र वाक्य कहलाता है। कितना? मिश्र वाक्य कहलाता है। विसर्ग का प्रयोग होता है, किसमें होता है? तत्सम शब्दों में विसर्ग का प्रयोग होता है। यह प्रश्न भी आपको करा रखा है, ठीक है। हिंदी की पोस्टमार्टम क्लास में आप देख सकते हैं। बाकी यही सच है किसकी कृति है? मन्नू भंडारी जी की कृति है। बेसिक सा क्वेश्चन था दोस्तों, ये भी अच्छा क्वेश्चन था, सब लोगों ने सही किया होगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, वीर पुत्र को जन्म देने वाली माँ, इस शब्द समूह के लिए एक शब्द कौन सा होगा? ये होगा वीर प्रसु। देखिए वीर प्रसु, वीर पुत्र को जन्म देने वाली माँ। पशु शब्द का विशेषण क्या होगा? तो पशु का विशेषण होता है दोस्तों क्या? पार्श्विक, पार्श्विक पशु का विशेषण होगा, ठीक है। वृक्ष शब्द का वर्ण विन्यास क्या है? तो वर्ण विन्यास से क्वेश्चन आ रहा है, आप लोग भी देखते चलिएगा। ऑप्शन नंबर ए, वो री क स अ, वृक्ष, ठीक है, ये इसका वर्ण विन्यास होगा। इससे पहले भी प्रश्न आ चुका था। हिंदी वाक्य का अनिवार्य तत्व कौन सा नहीं है दोस्तों? तो अलंकार हिंदी वाक्य का अनिवार्य तत्व नहीं है, जबकि सार्थकता, पदक्रम और योग्यता है। तो ये हिंदी के 20 क्वेश्चन थे, अच्छे प्रश्न थे दोस्तों, 4 से 5 प्रश्न 80 लेवल के भी थे। बाकी अगर आप लोग नॉर्मली भी क्वेश्चन करके आते तो 14 से 15 क्वेश्चन यहाँ पे सही कर सकते थे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में नृत्य की किस कला शैली में तलवार का प्रयोग किया गया है? तो छोलिया नृत्य, छोलिया नृत्य में तलवार ढाल का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। और दोस्तों उत्तराखंड देखिएगा आप, अगर आप लोगों ने हमारी वीडियो कंटिन्यूअसली फॉलो की है ना, तो मैं यूट्यूब वीडियो से ही कह रहा हूं कि आप 30 प्लस मार्क्स का अटेम्प्ट करके आए होंगे 40 नंबर में से। अगर आपको यकीन नहीं होता है तो अभी भी आप हमारी पोस्टमार्टम क्लासेज उठा के देख लो, या फिर परसों जो मैंने आपको अजय रावत की जो 4-5 वीडियो दी है कुमाऊं कमिश्नर वाली, या 1500 क्वेश्चन की जो फाइल दी हुई है, आप उनको भी देख लोगे ना, तो वहीं से आपको 25 से 30 प्रश्न देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, ये थोड़ा सा अच्छे लेवल का प्रश्न था कि भारत के निम्न पत्तनों का उनकी स्थिति के अनुसार उत्तर से दक्षिण का क्रम क्या होगा। तो I think दोस्तों इसका आंसर बी होना चाहिए, क्योंकि विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में हो गया, बाकी आपका जो मंगलुरु है वह कर्नाटक में हो गया, चेन्नई नीचे तमिलनाडु में हो गया, और जो तुतिकोरिन है ये भी तमिलनाडु में होता है, ठीक है। तो I think उत्तर से दक्षिण का क्रम बी होना चाहिए, ठीक है, लेकिन आप लोग एक बार श्योर देख लेना। अगला प्रश्न है कि कुमाऊं में किस अंग्रेज कमिश्नर के लिए न वकील न अपील न दलील शासन कहा गया है? तो कमिश्नर ट्रेल के लिए। परसों ही लास्ट वीडियो अजय रावत वाली सीरीज की देख लीजिए, 100 क्वेश्चन ब्रिटिश शासन वाले, उससे 3 प्रश्न आए हैं आज के एग्जाम में, एक एक करके बताऊंगा। एक तो यही था, न वकील न अपील न दलील का शासन विलियम ट्रेल का शासन कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, एक व्यक्ति उत्तर पश्चिम की ओर मुख करके बैठा है, व्यक्ति उत्तर पश्चिम की ओर, यह है उत्तर पश्चिम, ठीक है, ये होता है उत्तर, ये होता है पश्चिम, ठीक है, उत्तर पश्चिम की ओर मुख करके बैठा है, वह घड़ी की सुइयों की दिशा में 90 घूमता है, यहां से वो 90 घुमा यहां पहुंच गया, ठीक है। इसके पश्चात वह घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा में 135 घूमता है, तो 90 ही हो गया, 135 में वो यहां पहुंच गया, ठीक है। अब वह किस दिशा में मुंह करके खड़ा है? तो अब वह दोस्तों कौन सी दिशा है? पश्चिम दिशा में मुंह करके खड़ा है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड में कंडवा क्या है? कंडवा दोस्तों एक आभूषण है, पांव में पहना जाता है, सभी को पता होगा। सरकार द्वारा उन्नीस सौ उनचास में बनाई गई राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष पीसी महालनोबिस थे।
इस समिति के दो सदस्य कौन थे? दोस्तों मैं इसमें आपको गैस करके आंसर बता रहा हूं, मेरे ख्याल से ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, गाडगिल और वी के आर वी राव। मैं श्योर नहीं हूं, एक बार आप चेक कर लीजिएगा। उन्नीस सौ उनचास में जो बनाई गई समिति के अध्यक्ष पीसी महालनोबिस थे, यह प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, लेकिन इसके सदस्य आज पहली बार पूछ लिए गए हैं गाडगिल और राव, ठीक है, मेरे हिसाब से। बाकी एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अगला देखिए, कुमाऊं भाबर खेतिहर न्यास निधि की स्थापना उन्नीस सौ छह में की गई थी। विश्व रेडियो दिवस तेरह फरवरी को मनाया जाता है। उत्तराखंड में सती प्रथा कब समाप्त की गई? दोस्तों ये प्रश्न भी विवादित है। कुछ इतिहासकार उत्तराखंड में मानते हैं कि उत्तराखंड में सती प्रथा को ट्रेल के समय पर समाप्त किया गया था, कुछ इतिहासकार कहते हैं कि ट्रेल के समय पर समाप्त नहीं किया गया था। अगर ट्रेल के समय पर समाप्त, अब एग्जामिनर ने किस किताब से प्रश्न बनाया हुआ है ये देखने वाली बात होगी, लेकिन इसके अकॉर्डिंग मेरा आंसर अठारह सौ उनतीस होगा दोस्तों। अगर मैं पेपर देने गया होता तो अठारह सौ उनतीस करके आता। अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का भारत में भी अंत हुआ था। और कुछ इतिहासकार ऐसा कहते हैं कि ट्रेल ने कुमाऊं में भी सती प्रथा का अंत कर दिया था, लेकिन कुछ इतिहासकार इनकी निंदा करते हैं कि उन्होंने अंत नहीं किया था, लेकिन फिर भी अठारह सौ उनतीस के साथ में जाना चाहूंगा, या फिर इनमें से कोई नहीं भी इसका आंसर हो सकता है। देखिए अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में कांग्रेस ने यह फैसला किया कि साइमन कमीशन का बहिष्कार किया जाए। इस सत्र के अध्यक्ष कौन से? तो उन्नीस सौ सत्ताईस में दोस्तों कांग्रेस का मद्रास अधिवेशन हुआ था, जिसकी अध्यक्षता करी थी मोहम्मद अली अंसारी जी ने। ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा। कैंसर के इलाज के लिए टैक्सोल दोस्तों धुनेर परीक्षावाणी में मिल जाएगा, धुनेर नामक औषधि पौधे का प्रयोग किया जाता है कैंसर के इलाज के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न दोस्तों ये थोड़ा सा अच्छी लेवल का प्रश्न है। प्रश्न क्या देखिए, यदि ए प्लस बी बराबर है सी प्लस डी के और ए प्लस डी जो है वह बड़ा है किससे, बी प्लस सी से, तो कौन सा कथन निश्चित तौर पर गलत है, ठीक है। तो इसको दोस्तों अगर आप सॉल्व करेंगे, देखिए ए बड़ा है बी से, ठीक है, तो ए बी से बड़ा है बिल्कुल ठीक है। देखिए आप देख सकते हैं ए प्लस डी बड़ा है बी प्लस सी से, तो ए बड़ा है बी से, ठीक है। बाकी ए बड़ा है सी से, ए दोस्तों देखिए आप सी से भी बड़ा है क्योंकि ए प्लस डी बराबर बी प्लस सी होता है। अगले दो ऑप्शन देखिए, सी बड़ा है डी से, क्या ये सी बड़ा है डी से या बी बड़ा है डी से, या बी बड़ा है डी से। अब इन दोनों में से दोस्तों आपका इसका एक आंसर होना चाहिए मेरे ख्याल से। एक बार आप इसे क्रॉस चेक कर लीजिएगा, थोड़ा सा इसमें सॉल्यूशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो सी बड़ा है डी से या फिर बी बड़ा है डी से, ये थोड़ा सा देखने वाली चीज रहेगी। आप इन दोनों में से कोई भी एक आंसर मेरे ख्याल से हो सकता है, ठीक है। बाकी एक बार आप इसे क्रॉस चेक कर लीजिएगा। महाभारत में उत्तराखंड का वर्णन सभी को आता होगा दोस्तों, ये उत्तर कुरु नाम से किया गया महाभारत के वन पर्व में भी। प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकसठ में दोस्तों प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन हुआ था, ठीक है। अगला प्रश्न है, कौन सा नाटक राजा रुद्रचंद द्वारा रचित है? तो रुद्रचंद द्वारा दोस्तों उषा रोध गया, उषा रागोदय नाटक जो है रुद्रचंद द्वारा रचित है, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, ठीक है। किस बताया भी था, मैंने भी बताया हुआ पोस्टमार्टम क्लास में ये क्वेश्चन, ठीक है। उत्तराखंड के तो लगभग लगभग सारे क्वेश्चन करा रखे हैं दोस्तों आपको, ठीक है। एक विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय भारत में कौन करता है? तो एक विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है, ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष करता है, ठीक है। वित्त विधेयक है या नहीं है, ठीक है, मनी बिल। अंग्रेजी में कंपेनियन ऑफ इंडिया की उपाधि ये दोस्तों दी गई थी कीर्ति शाह को, करवा रखा है क्वेश्चन। कौन अंतिम ऋणदाता के रूप में जाना जाता है? रिजर्व बैंक या केंद्रीय बैंक को अंतिम ऋणदाता के रूप में जाना जाता है। देहरादून से गढ़वाली नामक पत्र का प्रकाशन कब हुआ था? उन्नीस सौ पांच में दोस्तों गढ़वाली नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किया गया था। परसों शायद अभी सचिवालय वाले में भी या किसी एक एग्जाम में प्रश्न पूछा गया, जो परसों एग्जाम हुआ है यूकेपीएससी का, ठीक है।
अगला प्रश्न है, कौन सी एक प्राथमिक चट्टान है? तो दोस्तों इसमें से आग्नेय चट्टान आपकी क्या है? एक प्राथमिक चट्टान है। कौन सी चट्टान? आग्नेय चट्टान। मुख्यमंत्री आंचल अमृत योजना उत्तराखंड में शुरू की गई थी किसके लिए दोस्तों? तीन वर्ष से छह वर्ष की आयु के बच्चों के लिए दूध उपलब्ध कराने हेतु यह योजना शुरू की गई थी। किसी कूट भाषा में रोड को 18, 15, 14 लिखा जाता है तो उसी भाषा में डोर को क्या लिखा जाएगा दोस्तों? देखिए यह बस वही है, इजोटी करके आपको याद रखना था, इनके सीक्वेंस याद रखना है, सीक्वेंस के अकॉर्डिंग सेट कर देना है। डी क्या होता है दोस्तों? चार होता है, ओ क्या होता है? पंद्रह होता है, फिर ओ क्या होता है? पंद्रह होता है, आर क्या होता है? अठारह। ऑप्शन नंबर ए आपके यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। ई टी एटकिंसन द्वारा संपादित हिमालय क्षेत्रों का गजेटियर किस वर्ष प्रकाशित हुआ था? अब दोस्तों इसकी डेट अठारह सौ बयासी से छियासी के बीच में मानी जाती है, ठीक है। अब अठारह सौ बयासी भी है, छियासी भी है, तो या तो अठारह सौ बयासी आंसर होगा या अठारह सौ छियासी आंसर होगा। तो एक बार आप लोग इसे क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अठारह सौ बयासी से छियासी के बीच में यह प्रकाशित हुई थी, लेकिन पहला संस्करण इसका अठारह सौ बयासी में हुआ था शायद, तो अठारह सौ बयासी आपका यहाँ पे राइट आंसर होना चाहिए, ठीक है। कुमाऊं के चौथे कमिश्नर कौन थे बताइए दोस्तों? परसों ही वीडियो में मैंने आपको बताया था अजय रावत वाली के कि कभी भी आपसे ये जो छह कमिश्नर है इनका क्रम आप याद रख लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो कौन थे दोस्तों चौथे कमिश्नर कौन थे? लुसिंगटन थे। कौन थे? लुसिंगटन। पहले कौन थे दोस्तों? गार्डनर, दूसरे ट्रेल, तीसरे गोबान, चौथे लुसिंगटन। अगला प्रश्न है, भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना दोस्तों 1950 में की गई थी, सॉरी उन्नीस सौ पिचहत्तर में की गई थी, उन्नीस सौ पिचहत्तर। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सही आंसर होगा, उन्नीस सौ पिचहत्तर। अगला प्रश्न है इक्यावनवा, कस्तूरी मृग विहार की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर। दोस्तों यहाँ पे कस्तूरी मृग विहार से आपको संदर्भ लगाना है, अस्कोट कस्तूरी मृग विहार की बात की गई है, ठीक है। कौन सा यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर यूआरएल का हिस्सा नहीं है? दोस्तों यह प्रश्न काफी अच्छा सा है, ठीक है, और इसमें डाउट भी है मुझे। देखिए फाइल नेम तो क्या होता है, इसका एक हिस्सा होता है, ठीक है, होस्ट नेम भी हिस्सा होता है दोस्तों। आप सर्वर टाइप या फाइल साइज में से आपका एक आंसर होना चाहिए आई थिंक, ठीक है। और वैसे सर्वर टाइप भी यूआरएल का हिस्सा होना ही चाहिए, तो फाइल साइज के ज्यादा चांसेस लग रहे हैं, आप लोग एक बार इसको देख लीजिएगा, ठीक है। चचनामा किससे संबंधित है दोस्तों? तो सिंध क्षेत्र के इतिहास से संबंधित है। क्या? चचनामा किससे? सिंध क्षेत्र के इतिहास से। अगला हमारा प्रश्न है, उत्तरांचल राज्य का प्रथम बजट। अब देखिए ये प्रश्न थोड़ा सा घुमा के पूछ लिया गया दोस्तों। उत्तराखंड राज्य में प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे दोस्तों हमारे? मनोनीत प्रकाश पंत जी थे, तो प्रकाश पंत इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रथम बजट भी किसने प्रस्तुत किया? प्रकाश पंत जी ने किया था, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है, गुलदस्त तवारीख ई कोह टिहरी गढ़वाल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो गुलदस्त तवारीख ई कोह टिहरी गढ़वाल पुस्तक के लेखक हैं मियां प्रेम सिंह। कौन है? मियां प्रेम सिंह। अगला हमारा प्रश्न है, 1923 में टिहरी रियासत में राज्य प्रतिनिधि सभा। अब देखिए 1923 ही दे दिया दोस्तों, अगर आपको याद होता कि 1923 में राजा कौन थे, नरेंद्र शाह थे, आंख बंद करके बांध दे रहा था आंसर। दो अक्षांशों के बीच की दूरी कितनी होती है? 111 किलोमीटर होती है। सभी को पहले भी यूके हाईकोर्ट वाले एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। अक्षरों का अगला क्रम कौन सा होगा? देखिए दोस्तों इसमें कौन सी सीरीज लग रही है? P Q P Q R, P Q P Q R S T, P Q P Q R S T U V, P Q R S T U, यहाँ पे फिर आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप इस सीरीज को पूरा फॉलो करेंगे, पी के पी क्यू आर, ठीक है, फिर पी क्यू आर एस, फिर P Q R S T, फिर P Q R S T U, फिर P Q R S T U V, फिर P Q R S T U, इसके बाद में यू ही आएगा तो option number C answer. Kedarnath के रावल मुख्यतः पुजारी होते थे कहाँ के दोस्तों? तमिलनाडु के जांगम संप्रदाय के, यानी दक्षिण के जांगम संप्रदाय के होते थे, तमिलनाडु यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा दक्षिण में, ठीक है, सबसे नीचे। अगला प्रश्न है, गरीबी और अकाल पुस्तक के लेखक कौन है? अमर्त्य सेन है, ठीक है। किस पर्व को वेनसांग ने मोक्ष पर्व कहा था? तो कुंभ पर्व को हरिद्वार वेनसांग ने मोक्ष पर्व कहा था, बेसिक क्वेश्चन, ठीक है। हाइपरलिंक, ये दोस्तों ये भी थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है कि हाइपरलिंक के फील्ड प्रदर्शित करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है? I think दोस्तों इसके लिए आपका कंट्रोल एफ नाइन होना चाहिए, ठीक है। वैसे कंट्रोल प्लस के का भी प्रयोग किया जाता था आई थिंक, तो एक बार आप इसे भी क्रॉस चेक कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, गुरु राम राय को किस राजा ने अपने राज्य में आश्रय दिया था? तो याद होना चाहिए फतेहपति शाह, फतेहपति शाह ने गुरु राम राय जी को अपने राज्य में आश्रय दिया था, ठीक है, औरंगजेब के कहने पे। प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पे आपका कौन सा चिन्ह आएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी दोस्तों आप सॉल्व कर लीजिएगा, मैंने थोड़ा सा सॉल्व नहीं किया, टाइम कंजेस्टिंग है करके, सॉल्व कर लीजिएगा, आ जाएगा आंसर, ठीक है, वरना मैं कमेंट बॉक्स में पिनअप कर दूंगा। कौन सा दर्रा उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ता है दोस्तों? तो मुलिंगला दर्रा, मुलिंगला दर्रा उत्तरकाशी और तिब्बत को जोड़ता है। ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा भारत के साथ व्यापारिकार से व्यापार से कंपनी का एकाधिकार पूर्ण रूप से कब समाप्त किया गया? चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह के द्वारा यह पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया गया था। सरहिंद नहर पंजाब में है, कौन सी नदी पर? सतलज नदी पर। पंचायतों के प्रावधान अनुसूचित क्षेत्रों पर विस्तार अधिनियम कब लागू किया गया? दोस्तों आई थिंक इसका आंसर उन्नीस सौ छियानवे होना चाहिए, क्योंकि अनुसूचित क्षेत्रों के विस्तार के बारे में पूछा गया, ठीक है, तो उन्नीस सौ छियानवे में ही अनुसूचित क्षेत्रों के विस्तार में पंचायतों का प्रावधान लागू किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्न से कौन सी नदी गर्म जल स्रोत से उद्गमित होती है? यह बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। देखिए यमुना नदी का उद्गम कहां से होता है? यमुनोत्री से होता है। यमुनोत्री में क्या है? सूर्यकुंड है। सूर्यकुंड क्या है? गर्म कुंड है, तो यमुना नदी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओएसएस का पूर्ण रूप क्या है? Open source software. Uttarakhand में बीज बचाओ आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? विजय जलधारी जी। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में स्त्री और पुरुष को पूर्णतः समानता दी गई? तो समानता का अधिकार दोस्तों आर्टिकल चौदह से, आर्टिकल चौदह और पंद्रह में समानता के अधिकार के बारे में बताया गया। अब देखिए दोस्तों किस अनुच्छेद में स्त्री व पुरुष को पूर्ण रूप से समानता दी गई है? तो समानता के बारे में दोस्तों हम आर्टिकल चौदह से लेकर आर्टिकल अठारह तक पढ़ते हैं, ठीक है। तो स्त्री और पुरुष की पूर्ण समानता, तो मेरे ख्याल से दोस्तों इसका आंसर चौदह और आर्टिकल चौदह और आर्टिकल पंद्रह होना चाहिए, ठीक है। आर्टिकल चौदह और पंद्रह एक बार आप इसे क्रॉस चेक भी कर लीजिएगा, ठीक है। वैसे चौदह से अठारह में समानता के बारे में बताया गया। स्वतंत्रता के पश्चात हैदराबाद रेजिमेंट को परिवर्तित करके क्या कर दिया गया? कुमाऊं, सॉरी गोरखा नहीं, Kumaon regiment, Kumaon regiment, Hyderabad regiment सत्रह सौ अट्ठासी में, उसके बाद में यह उन्नीस सौ पैंतालीस में कुमाऊं रेजिमेंट बन जाती है, ठीक है, कुमाऊं रेजिमेंटों का। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन I S R O द्वारा किस सैटेलाइट को 22 मई 2019 को पृथ्वी की कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया गया? I R I sat two B, R I sat two B को स्थापित किया गया। छत्तीस रकम बत्तीस कलम राजस्व प्रणाली दोस्तों चंदू की थी। ये अजय रावत वाली वीडियो से ही सारे क्वेश्चन फंसे हुए हैं आपके, देख लीजिएगा आप उनको, अभी भी देख लीजिएगा जिनका कल एग्जाम है। नहर कटिया पेट्रोलियम क्षेत्र दोस्तों कहाँ है? असम में है नहर कटिया। भारत का सक्रिय ज्वालामुखी कौन सी है? कौन सा है इसमें से? बैरन आइलैंड दोस्तों कहाँ? जम्मू कश्मीर में।
भारत का क्या है? सक्रिय ज्वालामुखी है। अक्टूबर 2007 से जून 2009 ईस्वी तक उत्तराखंड राज्य के राज्यपाल कौन थे? इनमें से कोई नहीं दोस्तों। जब भी करंट अफेयर में मैं आपको उत्तराखंड के वर्तमान वाली वीडियो देख लीजिएगा, वहां पे भी करा रखा है। बी एल जोशी जी थे इस टाइम पे, ठीक है, 2007 से 9 तक तीसरे राज्यपाल। लोक कल्याणकारी राज्य का आदर्श भारतीय संविधान में स्थापित किया गया, तो लोक कल्याणकारी राज्य को दोस्तों भारत के राज्यों के नीति निर्देशक तत्वों के सिद्धांत में शामिल किया गया था, लोक कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को, ठीक है। अगला है नैनीताल जनपद की वर्ष दो जनपदों में विभक्त हुआ, तो नैनीताल दोस्तों दो जन, आप देखिए नैनीताल जनपद को दो जनपदों में कब विभक्त किया गया? तो दोस्तों मेरे ख्याल से इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए उन्नीस सौ सत्तानवे। क्यों? क्योंकि उन्नीस सौ सत्तानवे में ही नैनीताल से अलग होके हमारे दो जनपद बनते हैं, क्योंकि दो जनपदों की बात की गई है। नैनीताल से वैसे दो जनपद तो बनते नहीं है, अठारह सौ इक्यानवे में नैनीताल जनपद बनता है, अठारह सौ इक्यानवे के बाद में उन्नीस सौ साठ में फिर नैनीताल से अलग होके हमारा नैनीताल और अल्मोड़ा के मिक्स भाग, मतलब नैनीताल से अलग होके अठारह सौ सॉरी अठारह सौ इक्यानवे में जिला बनता है नैनीताल, ठीक है। उसके बाद में उन्नीस सौ साठ में जो हमारा पिथौरागढ़ जनपद बनता है वह अल्मोड़ा से अलग करके बनाया जाता है, थोड़ा बहुत सीमा उसमें नैनीताल की भी डाल दी जाती है। फिर उन्नीस सौ पिचानवे में नैनीताल से अलग करके उधम सिंह नगर बनाया जाता है, वो भी एक ही जनपद होता है। तो उन्नीस सौ सत्तानवे इसका आंसर हो सकता है कि उन्नीस सौ सत्तानवे में बागेश्वर और चंपावत ये दो जनपद बने थे, लेकिन यहाँ पे भी दोस्तों जो बागेश्वर जनपद है वह अल्मोड़ा से अलग करके बनाया गया था, ठीक है। तो आई थिंक ये प्रश्न आपका गलत होना चाहिए, क्योंकि दो जनपदों में विभक्त किया गया है, दो जनपदों में तो कभी भी विभक्त नहीं किया गया, ठीक है। तो आयोग या तो उन्नीस सौ सत्तानवे दे सकता है या उन्नीस सौ पिचानवे दे सकता है, इनमें से एक, अगर एक जनपद पूछा जाता है वैसे प्रश्न डिलीट हो जाएगा, दो जनपदों में उसका डिवाइडेशन हुआ ही नहीं था, ठीक है, हुआ ही नहीं था, ये भी आपको याद रखना है। एक जनवरी दो हज़ार एक को सोमवार था, तो इकतीस दिसंबर दो हज़ार एक को सप्ताह का कौन सा दिन होगा? सोमवार ही होगा दोस्तों। किसी भी वर्ष का पहला दिन और अंतिम दिन क्या होता है? समान होते हैं। उत्तराखंड के किस जनपद में सर्वाधिक ग्राम पंचायत है? तो पौड़ी गढ़वाल में दोस्तों सर्वाधिक ग्राम पंचायत है। चीन के तटवर्ती क्षेत्र को प्रभावित करने वाला उष्णकटिबंधीय चक्रवात कौन सा है? तो आई थिंक दोस्तों इसका आंसर टाइफून होना चाहिए। क्या? टाइफून। और दोस्तों एक आंसर की थोड़ा सा मेरे अकॉर्डिंग है, तो तीन चार प्रश्न आपको ऊपर नीचे भी देखने को मिल सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। उत्तराखंड का उबलता जल का ताल कौन सा है दोस्तों? फाजकंडी बयाताल उबलते हुए जल का ताल है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि ट्रे दिया गया है, इस विकल्प में जल प्रतिबिंब कौन सा होगा? देखिए दोस्तों ये प्रश्न भी गलत है अगर देखा जाए, क्योंकि ये आर, इसका आंसर वैसे ए होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग, लेकिन ये आर को ऐसे ना होके इस आर को ऐसे होना चाहिए था, ऐसे होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन ऑप्शन नंबर ए ही इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। सूचना प्रौद्योगिकी, जैव प्रौद्योगिकी पार्क, आईटीबीटी पार्क कहाँ स्थापित किया गया दोस्तों? पंतनगर में आईटीबीटी पार्क को स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न दो हज़ार अठारह उन्नीस के बजट में घोषित नई योजना गोबर धन का पूरा नाम क्या है? वो है galvanising organic bio agro resources Dhan, ठीक है, option number A. Tehri Garhwal में नवनिर्मित डोबरा चांठी पुल की लंबाई कितनी है दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर डी, डोबरा चांठी पुल की लंबाई कितनी है? 725 मीटर के आसपास में कुल लंबाई, किलोमीटर में नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं आंसर हो जाएगा। चटगांव महिला कांड में शहीद महिला क्रांतिकारी का नाम दोस्तों प्रीति रेती वाडेदार, प्रीति रेती वाडेदार। अगला हमारा छियानवे प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प भिन्न है, ठीक है। अब दोस्तों इस क्वेश्चन को भी आप लोग कर लीजिएगा, रीजनिंग के क्वेश्चन वैसे मैंने सॉल्व नहीं किया है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में मैं सॉल्व करके थोड़ी देर में पिन अप कर दूंगा, ठीक है। द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित होने वाली उत्तराखंड की प्रथम महिला कौन सी है? वो है हंसा मंद्राल। कौन? हंसा मंद्राल। गढ़वाल राइफल्स ने अपनी स्थापना के 125 वर्ष का पूरे किए थे, तो याद होना चाहिए दोस्तों आपको उन्नीस सौ सत्तासी में इसकी स्थापना हुई थी, तो 2012 में इसने अपने 125 वर्ष पूरे कर लिए थे। दक्षिण भारत का एक शानदार व ऐतिहासिक केंद्र हम्पी किस दक्षिण राज्य की राजधानी हुआ करता था? तो हम्पी जो है दोस्तों वह विजयनगर राज्य की राजधानी हुआ करता है। किसकी? विजयनगर की। अगला हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित राज्य की, उत्तराखंड राज्य की निम्नलिखित प्रमुख नदियों का उनकी लंबाई के अनुसार बढ़ता क्रम क्या होगा? तो सर्वाधिक लंबाई किसकी है? काली नदी की है, तो ऑप्शन नंबर एक आपका सही आंसर हो जाएगा। नदियों का, सॉरी, निम्नलिखित नदियों का उनकी लंबाई के अनुसार बढ़ता क्रम, तो लंबाई के अनुसार बढ़ता क्रम, हाँ ऑप्शन नंबर यही होगा दोस्तों, ठीक है। सबसे पहले कोसी, फिर अलकनंदा, भागीरथी और काली। काली सबसे लंबी है दो सौ बावन किलोमीटर की, ठीक है। तो ये दोस्तों आपके हंड्रेड क्वेश्चंस थे, मैंने आपको करा दिए हैं। तो आपको पेपर का लेवल कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा। मेरे हिसाब से तो पेपर का लेवल अच्छा था दोस्तों, बहुत सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से भी रिपीट हुए थे। आप देखते हैं कि कल का एग्जाम कैसे रहता है, और अगर इसी प्रकार का आपका एग्जाम पेपर रहता है दोस्तों तो मैं तो ये कहूँगा कि सत्तर प्लस अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपका सेफ स्कोर आपको सत्तर के आसपास में करना पड़ेगा, ठीक है। बाकी दोस्तों इसमें मेरे ख्याल से एक कुछ क्वेश्चन हमारे इसमें मिस है, मैं आपको करा देता हूँ, एक मिनट। अगला दोस्तों वो पीडीएफ थोड़ा सा कंप्लीट नहीं थी, सॉरी उसके लिए। तो देखिए अगला प्रश्न है, देखिए चालीसवां, एक चालीस से लेकर शायद पैंतालीस चौवालीस तक क्वेश्चन क्वेश्चन छोटे थे और तिरसठ से लेकर उनसत्तर तक, ठीक है। प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पे कौन सा आंसर आएगा? तो तीन सौ बयालीस आएगा दोस्तों। तीन सौ बासठ में से अगर आप चालीस माइनस करते हैं तो चालीस, चार सौ बीस, चार सौ, सॉरी बयालीस माइनस करते हैं तो चार सौ बीस, फिर चालीस माइनस करेंगे तो तीन सौ अस्सी, फिर यहाँ पे अड़तीस माइनस करेंगे तो तीन सौ बयालीस, फिर छत्तीस माइनस करेंगे तो तीन सौ छः, तो तीन सौ बयालीस आपका इसका राइट आंसर आएगा फोर्टी क्वेश्चन का, ठीक है। डी वारुणी पंचकोशी यात्रा दोस्तों उत्तरकाशी जिले की पैदल यात्रा है क्या? वारुणी पंचकोशी यात्रा। अगला है, भारत का राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह को एक बार पुनर्विचार के लिए भेज सकता है। पुनर्विचार की यह व्यवस्था की गई है किसमें दोस्तों? चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अड़हत्तर के तहत। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में संस्कृत शिक्षा के कितने शिक्षकों को गवर्नेंस टीचर अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया? तो पांच टीचरों को दोस्तों गवर्नेंस टीचर अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है, ए का अर्थ अगर मल्टीप्लाई है, बी का अर्थ अगर डिवाइड है, डी का अर्थ अगर माइनस है, सी का अर्थ अगर प्लस है, तो इक्कीस C three D six A eight B two, इसका आंसर क्या होगा? तो फोर्टी एट दोस्तों इसका आंसर आएगा इक्कीस। देखिए सी की जगह पे आपको क्या करना है? प्लस करना है इक्कीस प्लस तीन, डी की जगह पे आपको क्या करना है? माइनस करना है सिक्स, ठीक है। ए की जगह पे आपको मल्टीप्लाई करना है एट और बी की जगह पे आपको डिवाइड करना है दोस्तों टू। सबसे पहले क्या करते हैं? मल्टीप्लाई करते हैं, तो आठ से अड़तालीस भागा दो चौबीस हो जाएगा। एक मिनट, डी की, एक मिनट दोस्तों, हाँ, ए का अर्थ मल्टीप्लाई है, ठीक है, तो इक्कीस, सी का अर्थ दोस्तों प्लस है, थोड़ा सा यहाँ पे मिस भी दिख रहा है दोस्तों, इक्कीस प्लस थ्री होगा, ठीक है। डी का अर्थ माइनस है, डी का अर्थ माइनस होगा माइनस सिक्स है, ठीक है। ए का अर्थ क्या है, मल्टीप्लाई है सिक्स इंटू एट, और बी का अर्थ डिवाइड है बी अपॉन टू, आठ से अड़तालीस भागा दो हो जाता है आपका चौबीस, ठीक है। Twenty four minus twenty four करेंगे तो जीरो आएगा दोस्तों इसका आंसर, ठीक है। क्या आएगा, जीरो आएगा। बाकी ये थोड़ा सा यहाँ पे आप देख लीजिएगा, सिंबल मेरे को साफ दिख नहीं रहा है, ठीक है, लेकिन इसका आंसर अगर इसी सिंबल के अकॉर्डिंग जो मैंने सॉल्व किया डी आएगा, ठीक है, जीरो। अगला प्रश्न देखिए, और छूट गया था आपका सिक्सटी थ्री से सिक्सटी नाइन तक, ठीक है, सिक्सटी फोर से, तो सिक्सटी फोर में क्वेश्चन है देखिए, विनोबा भावे द्वारा भूदान आंदोलन कब शुरू किया गया था? तो विनोबा भावे द्वारा भूदान आंदोलन दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू किया गया था। कब? उन्नीस सौ इक्यावन में। विजयनगर साम्राज्य की प्रसिद्ध नहर कौन सी थी? तो हिरिया नहर विजयनगर साम्राज्य की प्रसिद्ध नहर थी। उत्तराखंड राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग देखिए N H seventy two A, ठीक है, वही पुराना वाला अभी चल रहा है, ठीक है। फिल्म सूरमा निम्न में से किस हॉकी खिलाड़ी की जीवनी पर आधारित है? तो फिल्म सूरमा जो है दोस्तों वह संदीप सिंह की, की जीवनी पर आधारित है। आई थिंक संदीप सिंह इसका आंसर, एक मिनट, फिल्म सूरमा, हाँ संदीप सिंह जी की जीवनी पर आधारित है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा किला अल्मोड़ा में चंद शासकों द्वारा निर्मित किया गया था? तो देखिए लाल मंडी का किला, मल्ला महल का किला, खगमरा का किला, सभी किले चंद शासकों द्वारा ही निर्मित किए गए थे। अगला प्रश्न है, Garhwal motor owners union limited की स्थापना उन्नीस सौ इकतालीस में कहाँ हुई थी? कोटद्वार पौड़ी गढ़वाल में इसकी स्थापना हुई थी। तो ये दोस्तों आपके सारे क्वेश्चंस हो गए हैं, हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन। अगर इसमें से कोई भी प्रश्न आपको गलत लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा, मैं आपको देख लूंगा। बाकी एक बार ये आप हॉकी वाला भी चेक कर लीजिएगा, इसका आंसर या तो संदीप सिंह होगा या अजीत सिंह भी हो सकता है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन चेंज चेक कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों आपके नाइन्टी फाइव प्रश्न यहाँ पे आपके बिल्कुल सही सही आंसर मैंने बताने की कोशिश की हुई है। बाकी अगर आपको कोई भी आंसर गलत लगता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और वीडियो आपको कैसी लगी ये भी जरूर बताएं। पसंद आती है दोस्तों अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर करें। धन्यवाद।